So guys, कि आप लोग भी वोडसाप पर किसी की भी स्टेटस को देखते हैं, तो वहाँ पर सामने वाले फिर व्यक्ति को पता चल जाता है कि आप उसकी स्टेटस को देख रहे हैं लेकिन अगर आज की इस वीडियो को अगर आप लोग पूरा देख लेते हैं तो आप लोग किसी के भी status को देखिएगा लेकिन सामने वाले विक्ति को पता नहीं चलेगा कि आप उसके status को देख रहे हैं तो बस इसके लिए वीडियो को शुरू से लेके अंदर देखना होगा आपको तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हम यहाँ पर किसी के भी status को देख लेते हैं फोर जामपर के लिए हम यहाँ से अपने दूसरे नंबर से एक status लगा लेते हैं उसके बाद में आपको इस चीजे लाइव करके दिखाते हैं देखें यहाँ पर हम वर्टसब में चलते हैं यहाँ वर्टसब बिजनेस है और यहाँ पर हम कोई वी एक फोटो लगा देते हैं जो कि यहाँ पर हमने लगा दी अपने status के अंदर जो कि यहाँ पर आप लोग देश सकते हैं हमारी यह photo लग चुकी है अब यहाँ पर हमें करना क्या है देखे हम यहाँ पर वर्टसप के अंदर चलेंगे और यहाँ पर हमारी देखते हैं ताकि जो हमारी photo यहाँ पर आजाए लेकिन अगर आपको यहाँ पर आती है तो आपको इस तरह से देख लिजेगा और यहाँ पर किसी की भी state देखेंगे reply भी कर सकते हैं लेकिन उसको पता नहीं चलेगा इसके लिए आपको एक setting on करनी पर लेगे three dot पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको setting में आना है setting में आने के बाद यहाँ पर देखे आपको privacy के option पर आना है जैसे आप privacy के option आएंगे यहाँ पर देखे एक option मिलेगा read effect इसको आप off कर देएंगे यहाँ पर देखे I turn off event send or receive read effect यहाँ पर जो है option बताया गया है यहाँ कि chat group में सारी चीजे में काम करने वाला है इसको आप off कर देंगे किसी की वे status को देखेंगे सामने वाले विक्ति को पता नहीं चलेगा लेकिन अगर आप भी अपने status लगाएंगे तो अगर कोई भी विक्ति देख लेता है तो पता नहीं चलेगा इस तरीकी से आपको दिखेगा तो यहाँ पर यह प्रविशी है तो इस दिज़ को आप धोन ध्यां रखेगा वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दिजिगा चैनल पे पहली बार है तो सुब्राइब कर लिजिएगा ताकि आपको वमारी जो भी वीडियों होती है लगातार मिलती रहें और आप लोग सारी वीडियों को देख पायेगा धन्यवाद